ना काका जी, संविधान के हिसाब से चलना पड़ेगा। अब ये बताइए Sanjay Sarkar जी, आपकी नेत्री आई, इसकी बड़ी वाह वाह हुई कि भाई इंडिया अलायंस का कोई नहीं आया, लेकिन mamata banerjee आई हैं, लेकिन वो आई जितनी तेजी से गई भी उतनी तेजी से।
नहीं, सबसे बड़े बात क्या है, देखिए हम लोकतंत्र के उपाय में हमने नीति आयोग का मीटिंग वहां पर दीदी आपको दस करोड़ पैंतीस लाख तिरपन हजार एक सौ पचपन आदमी को रिप्रेजेंटेशन बंगाल से कर रही थी, तो उसके लिए मीटिंग में वहां पर पहुंची है दीदी। किसको? जनता के बात वहां कर रखने के लिए, जनता जो बात है, क्या बात रखने के लिए, मेरे जी एस टी के एक लाख बीस हजार करोड़ है, नारेगा को पैसा आप नहीं दे रहा है, मैंने सौ दिन का जो पैसा होता है, आप मिड डे मील का पैसा नहीं दे रहा है, आवास योजना को पैसा नहीं दे रहा है, बंगाल को आप जो बजट हुआ बजट में भी आप बंगाल को डिप्राइड किया। यही बात करने के लिए अब तो नीति आयोग है, हम तो सोचो बॉयकॉट करने से तो समस्या समाधान नहीं होगा, हो, नहीं भी होना होता भी नहीं है।
नहीं शहजाद जी दूसरी बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि स्क्रिप्टेड ड्रामा था, उस पर जरा जवाब दे दीजिए।
लेकिन इसमें क्या कि हम लोग मीटिंग में आए, मीटिंग में हम लोग नीति आयोग में
वो स्क्रिप्टेड ड्रामा वाली बात कर रहे हैं, मैं शहजाद जी के बाद इसके बाद जाऊंगी, लेकिन पहले बताइए।
नहीं नहीं सुन नहीं नहीं बात पूरा करने दीजिए, नहीं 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 बा, नहीं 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 बा, बात करने दीजिए, पूरा पूरा बात बात करने दीजिए, उसके बाद मैं बताता हूँ।
हाँ हाँ पूरा करिए, उस सवाल पर जवाब दीजिए जी। हाँ बोलिए बोलिए।
लेकिन वहां पर नीति आयोग में हर चीफ मिनिस्टर को बीस बीस मिनट बोलने के लिए दिया, दीदी जब पांच मिनट बोले हैं तो उसको माइक ऑफ कर दिए हैं। क्यों माइक? ये तो लोकतंत्र को मतलब कि लोकतंत्र गले दबा के हत्या करने जा रहा है। और रह गया क्या, देखिए वहां ड्रामा बात बोल रहा है, अजीत रंजन चौधरी जीरा बट्टा सन्नाटा हो चुका है, उसको बात का कोई नहीं, भारतीय जनता पार्टी का हाथ से तमाकू खाता है। रह गया शाहजाद पूनावाला, शाहजाद पूनावाला को तय करने पड़ेंगे, वो रनिंग बीटिंग वीटिंग में तो आउट हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी का नेता को बोलता है इस टाइप का नेता का जरूरत है ही नहीं है, इस टाइप के आदमी को जरूरत है ही नहीं। शाहजाद पूनावाला, मुख्तार अकबर नकवी और शाहजहां हुसैन जैसे आदमी को जरूरत नहीं है।
ठीक है,
तब यहां जिसके लिए बैटिंग कर रहा है, बेकार बैटिंग कर रहा है, रनिंग बीटिंग विकेट में रन आउट हो चुका है, वो आदमी कैसे बात करता है? और आप बताइए, अगर बंगाल के बारे में अगर हम वहां पर बोलने के लिए आएंगे, आप सब मुख्यमंत्री को बीस बीस मिनट बोलने के लिए मौका देंगे, और जब बंगाल का
नहीं पर ये सही है कि नहीं? एक मिनट संजय जी, एक चीज पूछ रही हूं, ये सही है कि नहीं संजय जी कि वहां पर नीति आयोग की बैठक में राज्यवार क्रम से बोलते हैं, अल्फाबेटिकली बोलते हैं, क्योंकि ये bjp का कहना है।
नहीं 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 और दूसरे नंबर मैं दस सेकंड दस लेकिन आज आज जो नहीं नहीं आज जो आज जो स्थिति हुआ है, आज दस सेकंड बोल रहे दस सेकंड, आज जो स्थिति हुआ है, आज माननीय प्रधानमंत्री वहां का अध्यक्ष था, अध्यक्ष में उसमें ना नीति है ना आयोग है, उसमें ना नीति है वहां पर नीति के ना आयोग है, कुछ नहीं है वहां पर, कुछ नहीं है, नीति आयोग कुछ नहीं है।
वेस्ट बंगाल की बारी तो लंच के बाद आनी थी, देर में आनी थी, लेकिन ममता जी ने ये रिक्वेस्ट की थी कि मुझे पहले बोलने दिया जाए। हाँ हाँ बोलिए, सबको ले लीजिए। तो फिर ममता जी यही बताने गई थी कि ना नीति है ना आयोग है, ये बताने के लिए मैं पश्चिम बंगाल से दिल्ली आ रही हूं।
और रह गया है जो शाहजाद पूनावाला जी अधीर रंजन जी को प्रवक्ता बन चुके हैं, क्यों आज तो भारतीय जनता पार्टी में उसका जगह खत्म हो चुका है, क्यों शुभेंदु अधिकारी
नहीं अच्छा, ये बड़ा अजीब है, ये बड़ा अजीब है।
तो चाहता आप जवाब देने दीजिए।
सुनिए सुनिए संजय जी, ये बड़ा अजीब है कि एक अलायंस पार्टनर, संजय जी मेरी बात सुनिए, एक अलायंस पार्टनर एक अलायंस पार्टनर सवाल उठा रहा है, शहजाद जी नहीं उठा रहे हैं।
जाइए आप चला जाइए। आज शाहजाद पूनावाला अधीर चौधरी अधीर चौधरी प्रवक्ता किसका प्रवक्ता बनेंगे, बोलिए आज बोलिए।
उस सवाल को अगर शहजाद जी उठा रहे हैं तो आप कह रहे हैं शहजाद जी उनके प्रवक्ता बन गए। भाई शहजाद जी आप क्यों प्रवक्ता बन रहे हैं, अपनी पार्टी के प्रवक्ता रहिए।
देखिए, मुझे उम्मीद है कि बीच में नहीं बोला जाएगा। संजय जी चलिए, मैं किसी का भी प्रवक्ता बनूं, मैं हिट विकेट हो जाऊं, रन बिटवीन the wicket हो जाऊं, आप तो शाहजहां के प्रवक्ता बने भाई। मतलब हिंदू महिलाओं के बलात्कारी को जिस प्रकार से एस्कॉर्ट देकर सुप्रीम कोर्ट में बचाने का प्रयास करती है, संजय जी आपको तो पत्थर पड़ते हैं और वहां पर शाहजहां को बलात्कार करने के लिए पदोन्नति मिलती है, तो आप तो शाहजहां के प्रवक्ता है। अब छोड़ देते हैं शाहजहां वाली पार्टी का क्या ही बोले। अब दूसरी बात यह है कि थोड़ा सा सच बोलिए और थोड़ा सा सोच समझ कर बोलिए। पहले तो चौदह पार्टियों को बॉयकॉट करने वाला गठबंधन, मुझे पत्रकारों के बारे में क्या बोलना नहीं बोलना है वो मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। आपने चौदह पत्रकार बहिष्कार करके बैठे हैं आप। तीसरी बात मैं कह रहा हूं बजट के बारे में। संजय जी आज आंकड़े के बात करते हैं। चार हजार करोड़ यू पी ए में रेल को मिला बंगाल में, और तेरह हजार करोड़ से ज़्यादा मिला एन डी ए में। तिरानवे हजार करोड़ का इस बार के बजट में मिला। यही चीज़ दो हज़ार तेरह चौदह में इक्कीस हज़ार करोड़ था, मतलब तीन सौ छब्बीस परसेंट ज़्यादा। मनरेगा में चौदह हज़ार करोड़ मिलता था यू पी ए में हर साल, एन डी ए के टाइम पे पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा मिल रहा है। ग्रामीण सड़क योजना में पाँच हज़ार करोड़ मिलता था, आज ग्यारह हज़ार करोड़ मिल रहा है। आवास योजना में चार हज़ार चार सौ करोड़ मिलता था, आज तीस हज़ार करोड़ मिल रहा है। N L R N L R M bank में छः सौ छब्बीस करोड़ मिलता था, आज चौहत्तर हज़ार करोड़ मिल रहा है। बंगाल को दो लाख करोड़ से अधिक मिला है दस सालों में, जो यू पी ए में पचास हजार करोड़ था। यह आंकड़ों की बात है, पर मैं इसमें भी नहीं जाना चाहता हूं। अब आते हैं मनोज भाई पे। मनोज भाई, अड़सठ दलित मारे गए तमिलनाडु में, हलक सब सूख गया था क्या पी डी ए का? एस टी का, एस सी का बजट चौदह हजार करोड़ काट दिया कर्नाटका में, हलक सूख गया था क्या आपका?
आवाज उठाई पूरे देश में। आप एन सी आर बी के आंकड़े नहीं पढ़ते हो शाहजहां।
एस सी के बजट में से बाईस हजार करोड़ में से सात हजार करोड़ कर दिया तेलंगाना में, हलक सूख गया क्या आपका?
सबसे ज्यादा दलित अगर कहीं अपराध असंगठित अपराध है तो उत्तर प्रदेश हमारे अभी जनपद में हो लेकर के पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जनपदों में लगातार लगातार दलितों के खिलाफ, अगर रात उत्तर प्रदेश में रात को दो बजे दलित की बेटी जला दी गई, पूरा पुलिस का जम, जुमला खड़ा करके जला दी गई, आप आप बोल नहीं पाए।
बोल नहीं पाए पी डी ए वाले, पी डी ए वाले बोल नहीं पाए, हलक सूख गया क्या आपका? क्या आप आप तमिलनाडु सरकार के, कर्नाटका सरकार के प्रवक्ता है क्या? हलक सूख गया क्या आपका? हलक सूख गया क्या? या शादी ब्याह में गए थे तो उसमें थोड़ा व्यस्त थे, शादी ब्याह में गए थे तो उसमें व्यस्त थे। अरे चीखना चिल्लाना बंद कीजिए मनोज जी, मनोज काका
उत्तर प्रदेश में लगातार पी डी ए के खिलाफ साजिश हो रही
अच्छा
चीखना चिल्लाना बंद कीजिए।
है और आप भी उसी का एक दिन शिकार हो जाओ।
सुचारिता जी,
मुझे पता
अच्छा एक सेकेंड, मैं एक बार अजय जी के पास चली जाऊं, उनसे तो बात नहीं थी अभी तक।
सुचारिता जी, सुचारिता जी, मैं अपनी बात मैं अपनी बात संपन्न कर लूं।
अच्छा कंप्लीट करिए।
मैं नहीं, मेरी बात संपन्न हो जाए, मेरी बात संपन्न हो जाए। ये चीखने चीखने चिल्लाने लग गए, मैं अपनी बात संपन्न।
अच्छा कंप्लीट। अजय काका जी मैं आपके पास आऊंगी ना, इसके बाद आ रही हूं आपके पास एक बार।
पश्चिम बंगाल,
हाँ कंप्लीट कर लीजिए, आप पूरा करिए शहजाद जी,
एक बात ही कह रहा हूं, यदि अधीर रंजन चौधरी, देखिए एक साथ आए क्यों? तानाशाही से लड़ना है, संविधान बचाना है, जय संविधान करते हुए नाचते हैं सब जगह।
वरुण जी और शहजाद जी।
आज जय संविधान नहीं हो रहा है बंगाल में, ये उनके प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है। वरुण जी जिस पार्टी में अपनी आस्था रखते हैं उसके प्रदेश अध्यक्ष ने, सोनिया गांधी द्वारा चुने गए अध्यक्ष ने, खड़गे जी द्वारा चुने गए अध्यक्ष ने कहा है। मैं उनका प्रवक्ता बन गया और आपके लिए वो क्या बन गए? क्या बोला अभी? तंबाकू खाता है। मतलब सोचे कि खड़गे जी द्वारा नियुक्त एक प्रदेश अध्यक्ष को तंबाकू खाता है यह कहा गया और वरुण पुरोहित कुछ नहीं बोल रहे। यह खड़गे जी का अपमान किया है। Sanjay Sarkar ने यह कहा है कि खड़गे जी तंबाकू लेने वाला, जो bjp से तंबाकू लेता है उसको अध्यक्ष बनाए, यह बात है।
अब मैं एक बार अजय जी के पास जा रही हूं। अजय जी, एक बात बताइए, ये जो पूरा नीति आयोग की बैठक है ये किस लिए होती है? मैं इसलिए पूछ रही हूं आपसे क्योंकि हमारे दर्शकों को भी समझना चाहिए। एक बहिष्कार किया गया विपक्ष द्वारा, अब विपक्ष बहिष्कार कर रहा है इसका, बजट के बाद बजट का भी बहिष्कार कर रहा है। वो कह रहे हैं कि अगर बजट नहीं देंगे तो हम बहिष्कार ही करेंगे।
देखिए, ये पूरी बहस आपने नीति आयोग और संविधान पर, लेकिन जो ब्लॉक के प्रवक्ता हैं उन्होंने इस विषय पे बात ही नहीं की। और जहां तक ममता दीदी की बात है, तो सूप पूछे छलनी से कि बताओ तुझमें कितने छेद हैं। तानाशाही और न बोलने का आरोप कौन लगा रहा है? ममता दीदी जब वो कलकत्ता से दिल्ली चली तो सबसे पहले विपक्षी पार्टियों ने वेस्ट बंगाल से उनसे पूछा कि आप नीति आयोग बंगाल का पक्ष रखने जा रही हैं।
क्यों? वाई?
अभी हमारे संजय जी जनसंख्या गिना रहे थे, बंगाल के करोड़ आदमियों की आवाज दीदी, तो क्या विपक्ष से कोई मीटिंग हुई? क्या उनसे पूछा गया? वो अलग बायकॉट कर रहे थे वहां। दीदी जो है बेसिकली वो भारत विरोधी टूल है, वो पूरी तरह से लागू है, उसके हाथों में खेल रही है। वो तानाशाही की करती हैं। कल राज्यसभा में किस बात पे हंगामा हुआ? आप कहते हैं कि गवर्नर जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हिसाब से अब राज्यों में नियुक्त होगा और शासन चलाएगा।
यार ये
तो कौन नहीं मान रहा है इस देश की कॉन्स्टिट्यूशनल व्यवस्था?
अजय जी, आप अजय जी आपकी आवाज नहीं आ रही है, मैं वापस आती हूँ आपके पास, उनका ऑडियो ठीक करा लीजिए। मैं एक चीज ये सीधी सीधी पूछ रही हूँ कि अभी mamata banerjee जब दिल्ली आई हैं तो ऐसा लग रहा था कि वो एक तरह से प्रतिनिधित्व पूरे पूरे विपक्ष का कर रही हैं, क्योंकि उन्होंने जाने के बाद ये नहीं कहा कि मेरी आवाज बंद की है, उन्होंने कहा कि ये डिसरिस्पेक्ट है रीजनल पार्टीज की, यानी सारे विपक्ष की जो जो रीजनल पार्टीज है उनके उनका अपमान है ये, उन्होंने ये कहा। लेकिन उन्होंने